अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं द डिबेट। बहनों भाइयों, चुनाव का शंखनाद हो चुका है और UTTAR PRADESH में सत्ता किसको मिलने वाली है, बस कुछ दिनों के भीतर ये तस्वीर जनता बिल्कुल स्पष्ट कर देगी। अब जब पहले और दूसरे फेज के अनाउंसमेंट हो चुके हैं, टिकट घोषित हो चुकी हैं, उसके बाद UTTAR PRADESH की राजनीति में चुनाव बहुत ही दिलचस्प मोड़ पर पहुंच चुका है। आज हम पहले और दूसरे चरण से लेकर UTTAR PRADESH में सत्ता किसके हाथ लग सकती है, इन सारे विषयों पर खुलकर चर्चा आज की परिचर्चा में करने वाले हैं। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में अब जब चुनाव का ऐलान हो चुका है, उस वक्त पहले और दूसरे चरण के चुनाव बहुत ही दिलचस्प दौर में हैं। विपक्षी भी तैयार हैं, सत्ता पक्ष भी तैयार है, प्रत्याशी भी तैयार हैं और मुद्दे भी तैयार हैं। और मैंने पहले भी कहा था और इस बात को फिर से दोहरा रहा हूं कि इस बार चुनाव राजनीतिक दलों के एजेंडे पर नहीं हो रहा है, इस बार का चुनाव जनता के एजेंडे पे हो रहा है। इस बार जनता अपने मुद्दे खुद तय कर रही है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का कोई नैरेटिव जनता के बीच नहीं चल रहा है। जनता अपना नैरेटिव स्वयं बनाकर बैठी हुई है। जनता के अपने एजेंडे बहुत स्पष्ट हैं। राजनीतिक दलों द्वारा थोपे गया कोई भी एजेंडा जनता स्वीकार नहीं कर रही है। जनता के अपने मुद्दे हैं, अपने मसाइल हैं, अपनी समस्याएं हैं, अपने इश्यूज हैं। भले ही UTTAR PRADESH कॉम्प्लिकेटेड जाति की राजनीति में फंसा हुआ राज्य हो, लेकिन मैंने इस बार पाया है कि UTTAR PRADESH के मुद्दे बहुत स्पष्ट हैं जनता के बीच। जाने अनजाने कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जनता के बीच अपने मुद्दों को सेटल नहीं कर पा रही है। यह बात सत्ता पक्ष पर भी लागू होती है, यह बात विपक्ष पर भी लागू होती है। फैसले की बारी जनता की है। 2017 में UTTAR PRADESH का चुनावी परिदृश्य बहनों भाइयों बिल्कुल बदल गया था। बीजेपी को अभूतपूर्व बहुमत मिला था, सत्ता के खिलाफ प्रचंड लहर थी, बीजेपी के पक्ष में लहर थी और चुनाव का परिणाम जबरदस्त आया। लेकिन इस बार के परिदृश्य में चुनौतियां बहुत हैं। जितनी चुनौती सत्ता पक्ष के समक्ष है, विपक्ष के समक्ष भी चुनौतियां विद्यमान हैं। न सत्ता पक्ष कमजोर है, न विपक्ष कमजोर है। और पश्चिम की लड़ाई बहुत दिलचस्प है। जिन अट्ठावन सीटों पर पहले चरण का चुनाव है, उसमें चौवन सीटें 2017 में भारतीय जनता पार्टी जीत चुकी है। कितनी? अट्ठावन में से चौवन सीटें, दो कांग्रेस के पास, दो समाजवादी पार्टी के पास। ऐसे हालात में UTTAR PRADESH में किन बड़े मसाइल क्या हैं? तो पश्चिम UTTAR PRADESH का मुख्य मुद्दा है किसान आंदोलन, गन्ना की कीमतों का भुगतान, कानून व्यवस्था और कृषि आंदोलनों से जुड़ी हुई तस्वीर।
यह सत्ता पक्ष को बेचैन करती है और विपक्ष की मजबूती समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल का अटूट गठबंधन, यह उसकी सबसे बड़ी ताकत है। बहनों भाइयों, 2014 के पहले, बल्कि यूं कह लें कि मुजफ्फरनगर दंगे के पहले, पश्चिम UTTAR PRADESH की इस बेल्ट में समाजवादी पार्टी हो या बीएसपी हो या राष्ट्रीय लोकदल हो, इनके काम्बो ने हमेशा रूल किया था। रूल इसलिए किया था क्योंकि वहां हिंदू मुस्लिम एकता का एक बड़ा फोरम तैयार हो गया था। इस फोरम के दम पर समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल ने पश्चिम UTTAR PRADESH की राजनीति पर भरपूर नियंत्रण रखा। लेकिन मुजफ्फरनगर दंगे के बाद पश्चिम UTTAR PRADESH की तस्वीर बदल गई। 2014, 2017, 2019 के चुनाव इसके प्रमाण हैं। एक तरफा चुनाव हुए थे। तो क्या ये जो भाईचारा है ये वापस काम इकट्ठा हो रहा है? अगर इसको इकट्ठा करने में विपक्ष कामयाब रहा तो पश्चिम की तस्वीर बदली हुई होगी, और अगर इकट्ठा नहीं कर पाया तो पश्चिम की कहानी फिर से बदलेगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि किसान आंदोलन ने पश्चिम UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही नकारात्मक माहौल बनाया है। बीजेपी इसका मुकाबला कैसे करेगी तब जब पॉलिटिकल लॉकडाउन है। पॉलिटिकल लॉकडाउन से मेरा तात्पर्य चुनाव आयोग द्वारा रैली, सभा, प्रदर्शन, यात्रा, जुलूस पर प्रतिबंध है। ऐसे में इतने बड़े हिस्से को अपनी बात पहुंचा पाना सिर्फ डिजिटल माध्यम से संभव नहीं है। जब तक सार्वजनिक सभाएं, सार्वजनिक यात्राएं नहीं होती, तब तक कोई राजनीतिक दल अपना संदेश गांव, गरीब और समाज के अंतिम पायदान पर बैठे व्यक्ति तक पहुंचा नहीं सकता। इसलिए जो मैसेज पॉलिटिकल लॉकडाउन के पहले पहुंच गया है, वही नैरेटिव और वो मैसेज कैटेलिसिस का काम करेगा, उत्प्रेरक का काम करेगा। पश्चिम UTTAR PRADESH में बीजेपी और विपक्ष, विपक्ष में भी समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के गठबंधन ने टिकट अनाउंस कर दिए। वहां पत्ते ओपन हो चुके हैं। मुकाबला आमने सामने का है और इस बार कोई त्रिकोण बनता हुआ नहीं दिख रहा है, क्योंकि जनता या तो इधर है या उधर है। बहुत छोटा एक वर्ग है जो किसी और तरफ भी है, लेकिन उसका साइज छोटा है। अब तक के सर्वे, अब तक की आ रही रिपोर्ट्स और पब्लिक की ओपिनियन यही इशारा करते हैं कि ये चुनाव आमने सामने का है। और आमने सामने के चुनाव जब भी होते हैं बहुत ही निर्णायक होते हैं, उसमें दूसरे छोटे दलों की कोई महत्वपूर्ण भूमिका नहीं होती है। बंगाल और बिहार के चुनाव इसके उदाहरण हैं। तो क्या UTTAR PRADESH पहली बार बाईपोलर इलेक्शन में जा रहा है? जवाब आंशिक तौर पर हां है, लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए बहुजन समाज पार्टी को, हमें नहीं भूलना चाहिए कांग्रेस को।
इनके मतों का प्रतिशत हमेशा UTTAR PRADESH में ऐसा रहा है कि ये भले न जीते लेकिन दूसरों का गेम खराब कर सकते हैं। तो इस बार 22 में किसकी बारी है? UTTAR PRADESH के लिए कौन उपयोगी है, अखिलेश यादव या फिर योगी आदित्यनाथ, या फिर कोई चमत्कारिक प्रदर्शन करेंगी मायावती? क्या ऐसा संभव है? आज हम इस विषय पर खुलकर चर्चा करने वाले हैं। विशेष तौर पर पश्चिम UTTAR PRADESH, विशेष तौर पर उसके बाद उपजी हुई क्या राजनीति है और उसका क्या व्यापक प्रभाव UTTAR PRADESH के जनमानस पर पड़ रहा है। पिछले दिनों बड़े भारतीय जनता पार्टी के ओबीसी लीडर्स की, की एक बड़े हिस्से हिस्सा बड़े सरदार टूटकर समाजवादी पार्टी में आए, इसका क्या नैरेटिव गया, इसका क्या इंपैक्ट पड़ा, हम सारे मसलों पर खुलकर एनालिसिस करने वाले हैं। कुछ बयान सुनिए आप।
प्रदेशवासियों का, प्रदेश के जनता जनार्दन का आशीर्वाद होगा तो भारतीय जनता पार्टी 10 मार्च को फिर से प्रचंड बहुमत की सरकार बनाएगी और इन पेशेवर गुंडों और अपराधियों पर वैसे ही टूटेगी जैसे पहले टूट करके इनको बिलों के अंदर घुसाया था, इन्हें फिर से बिलों के अंदर घुसाने का कार्य सरकार करेगी।
भारतीय जनता पार्टी को याद दिलाने के लिए कि उन्होंने किसानों के ऊपर जीप चलाई, जीप चढ़ाई और कई मौकों पर मैंने कहा अंग्रेजों की सरकार में भी ऐसा जुल्म नहीं हुआ होगा जैसा भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ।
तो।